नमस्कार बच्चों, आ, मैंने आपको दूसरी इकाई परीक्षा से संबंधित Worksheet भेजा था। आशा करती हूँ अब तक आप लोगों ने उसे सॉल्व कर लिया होगा। तो उसी का उत्तर मैं आज डिस्कस करने जा रही हूँ। तो आप लोग अपना Worksheet खोलिए। यदि कोई उत्तर अगर नहीं आप लोग नहीं कर पाए हो तो आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा। तो यहाँ पर देखो, पहला जो मैंने चैप्टर पढ़ाया था वह है बेनौबत खाने में इबादत। उसी से मैंने आपसे आपको इससे संबंधित प्रश्न दिए थे। जो सबसे पहले मैंने बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर दिए थे, प्रश्न दिए थे। तो पहले आप लोग उत्तर ध्यान से सुनिएगा, आप लोग थोड़ा मिला लीजिए आपने सही सही उत्तर लिखा है या नहीं। पहला प्रश्न था, बिस्मिल्लाह खां संगीत का अभ्यास के लिए कहाँ जाते थे? तो इसका उत्तर होगा बालाजी के मंदिर पर, ठीक है। दूसरा है, बिस्मिल्लाह खां की संगीत के प्रति रुचि कैसी जागी? तो उनकी रुचि रसूलन बाई और बतूलन बाई नामक जो गायिका थी, उनके संगीत को सुनकर क्या है, उनकी रुचि बढ़ी थी। तीसरा प्रश्न था, ठुमरी, ठप्पे और दादरा किनके नाम है? ये सब देखना गायन शैलियों के नाम है। गायन शैलियों पर आप लोग निशाना लगाएंगे। शहनाई किसे कहते हैं? चौथा प्रश्न था, शहनाई किसे कहते हैं? उत्तर होगा, यह एक वाद्य यंत्र है। पांचवा प्रश्न था, बिस्मिल्लाह खां खुदा से क्या मांगते हैं? बिस्मिल्लाह खां खुदा से एक सच्चा सुर मांगते हैं। चौ छठवां प्रश्न था, तासीर का अर्थ क्या है? इसका अर्थ प्रभाव है। अच्छा, सातवां प्रश्न था, हम परमात्मा की शरण क्यों खोजते हैं? उत्तर लिखोगे, अपनी उलझनों से बचने के लिए। आठवां प्रश्न था, बिस्मिल्लाह खां स्वयं को कैसा कलाकार मानते हैं? ठीक है, बिस्मिल्लाह खां कैसा कलाकार मानते हैं? लिखना नौसिखिया कलाकार। तो नौसिखिया पर टिक दोगे। अमीरुद्दीन कौन है? अमीरुद्दीन कौन है? वे स्वयं बिस्मिल्लाह खां हैं। उनका बचपन का नाम अमीरुद्दीन था। दसवां प्रश्न देखो, मुहर्रम के दिन बिस्मिल्लाह खां क्या बजाते हैं? मुहर्रम के दिन क्या बजाया करते थे? नौहा बजाया करते थे। ग्यारहवां प्रश्न देखो, बिस्मिल्लाह खां कैसे मनुष्य थे? ग्यारहवा, वे कैसे मनुष्य थे? धार्मिक मनुष्य थे। बारह प्रश्न देखो, हजारों सालों से कौन सी परंपरा चली आ रही है? कौन सी परंपरा? मुहर्रम की परंपरा, ठीक है। तो हजारों सालों से ये मुहर्रम की परंपरा चली आ रही है और वे लोग जो है बिस्मिल्लाह खां के बारे में और उनके परिवार लोग नौहा बजाते आ रहे हैं। बिस्मिल्लाह खां अपने मामा के शहनाई वादन पर दाद कैसे देते थे? अपने मामा के शहनाई पर वे दाद पत्थर मारकर देते थे, ज़मीन पर पत्थर मारते थे। अमीरुद्दीन के शहनाई गुरु कौन थे? अली बख्श खां। उनके मामा थे अली बख्श खां, वही क्या है, उनके शहनाई गुरु थे। काशी का संगीत आयोजन किस अवसर पर होता है? ये है देखो हनुमान जयंती के अवसर पर होता है। हनुमान जयंती के अवसर पर आप लोग निशाना लगाओगे। फिर है काशी में विश्वनाथ किस रूप में प्रतिष्ठित है? काशी में विश्वनाथ क्या है, नर्तक के रूप में प्रतिष्ठित है। संगीत सभा में किस प्रकार का आयोजन होता है? शास्त्रीय तथा उपशास्त्रीय संगीत का। उत्तर है शास्त्रीय तथा उपशास्त्रीय संगीत का। बिस्मिल्लाह खां कैसे मनुष्य थे? वे आस्थावान मनुष्य थे। बिस्मिल्लाह खां ने शहनाई की शिक्षा कहाँ से पाई? काशी से पाई थी उन्होंने। मुहर्रम पर किनकी आंखें नम रहती है? बिस्मिल्लाह खां की आंखें नम रहती है। अब देखो जो लघु लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर है, प्रश्न थे, उनके उत्तर मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है, तो आप लोग ध्यान से सुनियो। पहला प्रश्न मैंने दिया था, शहनाई की दुनिया में डुमराव को क्यों याद किया जाता है? शहनाई की दुनिया में डुमराव को याद करने के दो कारण हैं। पहला देखो, डुमराव क्या है, प्रसिद्ध शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खां की जन्मभूमि है, ठीक है। तो पहला कारण क्या था कि बिस्मिल्लाह खां की जो जन्मभूमि है वह डुमराव गांव में है, तथा दूसरा रीज़न जो है वो है सोन नदी के किनारे नरकट घास मिलती है, ठीक है। जो नरकट घास है वह कहाँ मिलती है? सोन नदी के तट पर, जिसकी रीढ़ से क्या है, रीढ़ का उपयोग शहनाई के लिए बजाने के लिए किया जाता है। तो ये जो नरकट पौधा है, घास है, उसी से शहनाई की रीढ़ बनती है और यह इसीलिए क्या है, वह गांव जो है डुमराव प्रसिद्ध हो गया है दो कारणों से। बिस्मिल्लाह खां की शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया है? तो बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया? उत्तर, क्योंकि भारत में किसी भी शहनाई वादक, जितने भी शहनाई वादक हुए हैं उनमें बिस्मिल्लाह खां का नाम जो है सबसे श्रेष्ठ है, ऊपर है। उनके जैसा शहनाई वादक आज तक इस दुनिया में कोई पैदा ही नहीं हुआ है। उनसे बढ़कर शहनाई वादक और कोई नहीं हुआ है, ठीक है। फिर देखो बिस्मिल्लाह खां को किस पर विश्वास है? बिस्मिल्लाह खां को क्या है, खुदा की कृपा पर विश्वास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम परमात्मा की शरण क्यों खोजते हैं? हम परमात्मा की शरण क्या है, अपनी उलझनों से बचने के लिए खोजते हैं। आ, फिर है गंगा जमुना संस्कृति का आशय क्या है? गंगा जमुना यानी मिली जुली संस्कृति, ठीक है। तो लेखक जो है हिंदू मुस्लिम की जो संस्कृति है वह मिली जुली संस्कृति है, इसलिए उसको नाम दिया गया है गंगा जमुना संस्कृति। देखो, ये देखो मुहर्रम ताजिए, होली अबीर गुलाल की जो मिली जुली संस्कृति है, इसी के को क्या है, गंगा जमुना संस्कृति कहा गया है। बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया है? उत्तर होगा, शहनाई क्या है, मंगल ध्वनि का वाद है। भारत में जितने भी शहनाई वादक हुए हैं उनमें बिस्मिल्लाह खां का नाम सबसे ऊपर है। उनसे बढ़कर सुरीला शहनाई वादन और कोई नहीं हुआ है, इसलिए उन्हें शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक कहा गया है। अच्छा, आठवां प्रश्न देखो, बिस्मिल्लाह खां की शिष्या ने उन्हें किस बात के लिए टोका? जो है शिष्या ने उन्हें टोका था। रीज़न है, बिस्मिल्लाह खां की शिष्या स्वाभाविक रूप से अपने गुरु को मान का मान सम्मान चाहती थी। उनकी जो शिष्या थी वह चाहती थी कि उनके गुरु को मान सम्मान मिले। वे घर पर जो है फटी तहमद यानी लुंगी पहना करते थे। तो इसीलिए एक दिन क्या है, घर पर आ, कुछ मेहमान आए हुए थे और उनके सामने वे फटी तहमद पहनकर ही चले जाते हैं और इसी बात को लेकर शिष्या टोकती है और वे कहती है कि आ, आप इस प्रकार फटी तहमद मत पहना करिएगा। अमीरुद्दीन का बड़ा भाई कौन था? अमीरुद्दीन का बड़ा भाई कौन था? शमशुद्दीन था। अली बख्श खां कौन थे? अली बख्श खां उनके मामा थे। नागस्वरम क्या है? नागस्वरम जो है दक्षिण भारत में बजाए जाने वाले मंगलवाद यंत्र है। ठीक है, दक्षिण भारत में क्या है, यह एक मधुर वाद्य यंत्र बजाया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? नागस्वरम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आ, लेखक हिरन के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं? हिरन के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहते हैं? देखो, जिस प्रकार हिरन के नाभि में क्या है, कस्तूरी रहता है, पर वह क्या है, उसकी खुशबू के लिए इधर उधर भटकता रहता है, उसी प्रकार देखो बिस्मिल्लाह खां जो है इतने बड़े शहनाई वादक हैं, मगर फिर भी क्या है, उसके सुर के लिए कि वे हमेशा सच्चे सुर की तलाश में इधर उधर भटकते रहे। वे ईश्वर से हमेशा सच्चे सुर की आ, तलाश करते रहे, मांगते रहे, पर वो क्या है, उनके आ, सुर जो है उन्हीं में आ, बसा हुआ था। हजारों सालों से कौन सी परंपरा चली आ रही है? तो हजारों सालों से कौन सी परंपरा चली आ रही है? हजारों सालों से मुहर्रम की परंपरा चली आ रही है, जहां हजारों लोगों की आंखें हजरत इमाम हुसैन एवं उनके वंशजों के प्रति शोक मनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यतीन्द्र मिश्र की प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? तो उनकी प्रमुख जो रचनाएं हैं उनके नाम देखो, यदा कदा, अयोध्या तथा अन्य कविताएं, ड्योढ़ी पर आलाप। ये तीन नाम अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खां के गालों पर कब चमक आ जाती थी? बिस्मिल्लाह खां के गालों में चमक कब आ जाती थी? तो उत्तर लिखोगे, बिस्मिल्लाह खां के गालों में तब चमक आ जाती थी जब उन्हें अपने क्या है जवानी के दिनों की जो दीवानगी है उन्हें याद करते थे। वे याद करते थे अपने जवानी को, जवानी के दिनों की, और उनके गालों में क्या है चमक आ जाती थी। जवानी में वे क्या करते थे, कुलसुम हलवाइन के यहाँ हलवा खाने चले जाते थे, कचौड़ी खाते थे। सुलोचना की, सुलोचना नामक जो अभिनेत्री हैं उनका फिल्म देखने चले जाते थे, वे उन पर फिदा थे। तो इन्हीं को याद करके क्या है उनके गालों में चमक आ जाती थी। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखो, प्रश्न, बिस्मिल्लाह खां के मन में काशी के प्रति अनुराग क्यों था? तो उत्तर लिखोगे, उनके जो पूर्वज हैं काशी में रचे बसे थे। तो बिस्मिल्लाह खां के पूर्वज जो हैं काशी में रचे बसे थे। उन्होंने काशी के विश्वनाथ मंदिर और बालाजी के ड्योढ़ी में शहनाई बजाई थी। पूर्वज भी क्या करते थे, काशी की जो ड्योढ़ी है मंदिर, बालाजी के मंदिर के ड्योढ़ी पर शहनाई बजाया करते थे। बचपन से ही गंगा को मैया कहते आए हैं, वे वहीं पले बड़े तथा सीखे थे। तो वहीं पर पले बड़े और सीखे थे, ठीक है, बचपन से ही उन वे काशी में ही रहे थे। अठारहवां प्रश्न देखो, बिस्मिल्लाह खां के मन में संगीतकारों के प्रति कैसा भाव है? तो यह उत्तर लिखोगे, बिस्मिल्लाह खां के मन में संगीतकारों के प्रति क्या है, सहानुभूति है। वे घंटों रियाज करते थे, किंतु फिर भी गायक जो हैं उन्हें पूर्ण सम्मान नहीं देते थे। जो गायक कलाकार थे वे उन्हें पूर्ण सम्मान नहीं देते थे, यद्यपि वे घंटों रियाज करते थे। इस बात को लेकर उनके मन में दुख होता था। नेक्स्ट है, बिस्मिल्लाह खां में को किनका फिल्म देखने का शौक है? तो उत्तर है सुलोचना और गीता बाली का। तो यह है बिस्मिल्लाह खां जो नौबत खाने में इबादत, इससे संबंधित मैंने प्रश्न के उत्तर आपसे डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट जो है मैंने चप्पल, आप लोग चप्पल खोलेंगे, चप्पल कहानी से से संबंधित मैंने जो प्रश्न दिया है उसको मैं आपको के साथ डिस्कस करती हूँ। सबसे पहले मैंने आपको जो है बहुविकल्पीय प्रश्न दिए थे, उसके उत्तर मैं आपको बता देती हूँ। पहला प्रश्न था, चप्पल कहानी में किस प्रकार के रिश्तों को महत्व दिया गया है? तो चप्पल कहानी में बाप सॉरी गुरु शिष्य का जो रिश्ता है उसको महत्व दिया गया है।
रमन रंगिया की कौन सा संतान था? छठवीं संतान था। रंगिया जब स्कूल गया तो रमन क्या याद कर रहा था? बारह खड़ी याद कर रहा था। रंगिया ने अपने बेटे को कितने पैसे का सिक्का सिक्का दिया था? पाँच पैसे का सिक्का दिया था। रंगिया का घर किसके पास था? थिएटर के पास था। पोली और रंगिया में क्या संबंध था? मामा भगनी का संबंध था। रंगिया पिछले कितने सालों से यही पेशा कर रहा था? पचास सालों से। आ, मास्टर साहब के कंधे पर क्या था? मास्टर साहब के कंधे पर खादी का दुशाला था। रंगिया के पास कितने रुपए थे? आ, रंगिया के पास छः रुपए बीस पैसे थे। स्कूल पहुंचकर रंगिया किसे ढूंढ रहा था? स्कूल पहुंचकर रंगिया मास्टर साहब को ढूंढ रहा था। ग्यारहवा प्रश्न देखो, रंगिया राव किस भाषा के रचनाकार हैं? वे दक्षिण भारत के रचनाकार हैं। ठीक है, रंगिया किस कक्षा में पढ़ता था? वह पहली कक्षा में पढ़ता था। रमन के बस्ते में किस भाषा की पुस्तक थी? तेलुगु भाषा की पुस्तक थी। रमन के कंधे पर क्या लटक रहा था? किताबों का बस्ता। रमन के कंधे पर क्या है? किताबों का बस्ता लटक रहा था। आ, ये चप्पल कहाँ से लाया? यह कथन किसका है? उत्तर लिखोगे रंगिया का है। मास्टर साहब के चप्पल किस जमाने के दिखाई दे रहे थे? उत्तर है दादा परदादा के जमाने के। आ, क्यों रे, पैसा चाहिए क्या? यह किसका कथन है? यह कथन क्या है? रंगिया का है। रमन जमीन में किससे गोल गोल आकार बना रहा था? अंगूठे से। रंगिया अपने बेटे का पालन पोषण कैसे कर रहा था? बड़े लाड़ प्यार से कर रहा था। चप्पल कहानी किस प्रकार की रचना है? यह एक आदर्शवादी रचना है। अब जो देखो लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर प्रश्न है, उनके उत्तर मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से सुनना। चप्पल कहानी में किस प्रकार के रिश्ते को महत्व दिया गया है? गुरु शिष्य। रंगिया ने अपने बेटे को कितने पैसे का सिक्का दिया था? पाँच पैसे का सिक्का दिया था। रंगिया को क्या देखने की तमन्ना बढ़ती जा रही थी? रंगिया की क्या देखने की तमन्ना बढ़ती जा रही थी कि उसका बेटा जो है आ, कैसे पढ़ रहा है, विद्यालय में वह कैसे पढ़ रहा है, वही देखने की तमन्ना बढ़ती जा रही थी। रंगिया मास्टर साहब के क्या सामने कैसा खड़ा हुआ था? रंगिया जो है मास्टर साहब साहब के सामने हाथ जोड़कर बड़े विनम्र भाव से खड़ा हुआ था। मास्टर साहब की कौन सी बात रंगिया को अमृत सी लगी? मास्टर साहब को कौन सी बात अच्छी, बहुत अमृत सी लगी कानों में? देखो उत्तर है, जब मास्टर साहब ने रंगिया से कहा कि तुम अपने बेटे की चिंता बिल्कुल मत करो, सारा भार मेरे ऊपर छोड़ दो। मास्टर जी जब कहते हैं कि मैं रमन का पूरा भार लूँगा, तब क्या है, यह बात रंगिया को अमृत सी लगी। रंगिया की झोपड़ी के चारों तरफ क्या पड़े हुए थे? पूरे फटे चिथड़े पड़े हुए थे, ठीक है ना, चमड़े के टुकड़े, टायर, ये सब पड़े हुए थे। अच्छा, रंगिया को क्या पसंद नहीं था? रंगिया को देखो गंदे तथा शराब पीने वाले लोग जो हैं उनके साथ उठना बैठना पसंद नहीं था। आ, वह बहुत भद्र था, तो उसी के पल्ली में लोग क्या करते थे, शराब पीते थे, गंदे बातें बोलते थे, तो ऐसे लोगों के साथ उसका उठना बैठना उसे पसंद नहीं था। रंगिया क्या देखकर रुक गया था? <clears throat> रंगिया जब भगवान वेंकटेश्वर की तस्वीर देखता है तो वह वहाँ रुक जाता है। रंगिया ने क्या मनौती किया? रंगिया ने भगवान के सामने मनौती किया कि हे भगवान मेरे बच्चे का उद्धार करो। भगवान से मनौती करता है कि उसका बेटा पढ़ लिख कर बहुत बड़ा आदमी बने। <clears throat> पोली ने रंगिया से क्या कहा? पोली ने आकर रंगिया से कहा कि आज माँ की तबीयत बहुत ख़राब है और आज वह खाना नहीं बना सकेगी। रंगिया किस काम में माहिर था? रंगिया जो है नया चप्पल बनाने में माहिर था या पुराने चप्पलों को नया बनाने में बड़ा माहिर था। ठीक है, दो कामों में, एक है नया चप्पल बनाने में एवं पुराने चप्पलों को नया बनाने में माहिर था। मास्टर साहब की चप्पलों को रंगिया कहाँ रख दिया था? वह घर की उसकी जो झोपड़ी थी उसकी अटारी पर वह रख दिया था। गंगा कौन थी? गंगा नल के पास प्लेटफॉर्म के पास वाले होटल की मालकिन थी, तो वह गंगा के पास जाकर भात खाने गया था। रंगिया का दिल क्यों बैठ गया? अपनी पल्ली में आग लगने की बात सुनकर रंगिया का दिल बैठ गया था। गंगा ने रंगिया के पत्ते पर कितनी बार भात ढाला था? तो गंगा ने रंगिया के पत्ते पर एक छोटे से बर्तन से तौल कर क्या है, तीन बार भात डाला था। तो आशा करती हूँ ये दो चैप्टर से सम, से संबंधित जो प्रश्न है मैंने इसके उत्तर मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है, आपको समझ में आया होगा और आप ये सब अपने कॉपी में तैयार करके आप शीघ्र ही आ, स्कूल में जमा दे दोगे। धन्यवाद।